नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका defence gallery में। तो दोस्तों आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि भारत अपने स्वदेशी बॉम्ब्स को, जो गाइडेड बॉम्ब्स होते हैं, उन्हें छोड़ के इजराइल से स्पाइस 1000 या 2000 बॉम्ब्स को क्यों खरीदता है, और साथ ही साथ रिसेंटली ही अभी फ्रांस से हैमर बॉम्ब्स को भी राफेल के लिए परचेज किया गया है। तो जब उन बॉम्ब्स के अल्टरनेट्स हमारे पास हैं तो फिर भारत उन बॉम्ब्स को क्यों नहीं यूज़ करता है जो खुद के बनाए हुए हैं, बल्कि विदेश से बॉम्ब्स को खरीदता है। ये सवाल पूछा था ओम पटेल जी ने Facebook Page पे हमारे चैनल के साथ। तो हम इस सवाल का जवाब इस वीडियो में देंगे। और इस वीडियो में अगर आप इन तीनों बॉम्ब्स के बारे में नहीं जानते हैं जो भारत के स्वदेशी गाइडेड बॉम्ब्स हैं, तो वो भी आपको ऑटोमेटिकली ही पता चल जाएंगे। तो विदाउट एनी डिले चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो यहाँ पे भारत के पास तीन बॉम्ब्स के ऑप्शन होते हैं, जिसमें कि सुदर्शन लेज़र गाइडेड बॉम्ब आता है, HSLD के अलग अलग वेरिएंट्स आते हैं और एक बॉम्ब आता है जिसे आप SAAW के नाम से जानते हैं। तो इन तीनों ही बॉम्ब्स पे हम डिस्कस करेंगे वन बाय वन करके और लास्ट में समझेंगे कि क्यों इन बॉम्ब्स को इस्तेमाल नहीं किया जाता है। तो पहले बात कर लेते हैं सुदर्शन बॉम्ब की। तो सुदर्शन एक लेज़र गाइडेड बॉम्ब किट है दोस्तों, ये कोई बॉम्ब नहीं है। जैसे कि स्पाइस 2000 भी जो है या स्पाइस 1000 है, ये किट है जो कि किसी भी अनगाइडेड बॉम्ब पे आप अप्लाई कर सकते हैं और वो बॉम्ब एक गाइडेड बॉम्ब बन जाता है। तो उसी तरह जैसे स्पाइस है वैसे ही सुदर्शन बॉम्ब भी है। तो यानी कि ये किट भी स्पाइस की तरह हो गया है। इसका जो डेवलपमेंट है ये ADA ने किया है, यानी कि एरोनॉटिकल डेवलपमेंट एस्टेब्लिशमेंट, ये DRDO का ही एक विंग है। इसका जो डिज़ाइन है दोस्तों वो बेसिकली मैक्सिमम 450 केजी से 500 केजी के बॉम्ब्स तक के लिए किया गया है। तो इससे छोटे यानी कि 250 केजी तक के भी होते हैं और ज़्यादा में 500 केजी तक के बॉम्ब को आप इसके थ्रू ऑपरेट कर सकते हो। ये बॉम्ब भारतीय वायुसेना में 2013 से ही इस्तेमाल किया जा रहा है। तो यहाँ पे दोस्तों क्योंकि मैंने कहा किया जा रहा है तो इसका मतलब आप ये समझ लीजिए कि इंडियन एयरफोर्स इसे यूज़ करती है स्पाइस और हैमर के साथ साथ, तो यानी कि ये ऑलरेडी यूज़ की जा रही है। तो ओम पटेल जी का जो सवाल था कि उन्होंने पूछा था क्यों नहीं यूज़ करती है, तो ऐसा नहीं है कि सुदर्शन को यूज़ नहीं किया जाता है, इसे यूज़ किया जाता है। आगे बढ़ते हैं तो इसकी एक्यूरेसी 10 मीटर्स तक की होती है। इसके अलावा ये बॉम्ब 20 मीटर के दायरे में हर चीज़ को पूरी तरीके से तबाह कर देता है, यानी कि जिस जगह पे ये गिरता है उस पॉइंट से 20 मीटर का जो दायरा होता है एक सर्कुलर रेंज में, वो पूरी तरीके से तबाह हो जाता है। इसका जो लॉन्च प्लेटफॉर्म है वो इसे आप लॉन्च कर सकते हो मिराज 2000 से, मिग 29 से, जगुआर से और सू थर्टी एम के आई से, इन सब से आप लॉन्च कर सकते हो। लेकिन जब सारी सर्विसेज अवेलेबल है तो फिर इसे ही क्यों नहीं बालाकोट में इस्तेमाल किया गया? तो एक्चुअल में दोस्तों इस बॉम्ब की या आप कह लो इस किट की जो रेंज है वो 9 किलोमीटर्स तक की ही है।
तो ये रेंज अगर आप देखते हैं तो काफ़ी ज़्यादा कम है। तो इसकी कम रेंज होने की वजह से अभी इसका इस्तेमाल प्रॉपर तरीके से बड़े अटैक्स में नहीं किया जाता है। इसके अलावा सुदर्शन के एक अलग वेरिएंट जिसे हम सुदर्शन एनजी कहते हैं उस पर काम किया जा रहा है, जिसकी रेंज 50 किलोमीटर तक की होने की उम्मीद है। तो ये अभी टेस्टिंग में चल रहा है। 2019 में ये न्यूज़ आई थी कि सुदर्शन के एनजी वेरिएंट का टेस्ट हुआ है, लेकिन उसकी भी रेंज बताई गई थी 9 किलोमीटर तक के ही आसपास की टेस्ट की गई है। तो अगर 9 किलोमीटर है तो ऑब्वियस है कि ये पुराना ही वेरिएंट है। तो सुदर्शन एनजी का अभी तक कोई प्रॉपर ऐसा टेस्ट नहीं हुआ है जिसके थ्रू इसे 30 या 40 किलोमीटर या 50 किलोमीटर दूर तक के लिए टेस्ट किया जाए। तो अभी ये डेवलपमेंट में है, जिस दिन ये डेवलप हो जाएगा उस दिन ये हैमर बॉम्ब को तो रिप्लेस कर ही सकते हैं, क्योंकि हैमर की जो रेंज है वो भी 60 किलोमीटर्स तक के ही आसपास की है, जबकि स्पाइस Bombs की जो रेंज है वो तो काफ़ी ज़्यादा है, उनकी रेंज अप टू 100 किलोमीटर्स तक की होती है। तो ये आप समझ गए Sudarshan laser guided bomb kit के बारे में। उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आ गया होगा कि क्यों इसे अभी पूरी तरीके से इस्तेमाल नहीं किया जाता, लेकिन आईएएफ ये 50 की क्वांटिटी में इन Bombs को यूज़ करती है। इसके अलावा सेकंड जो बॉम्ब है हमारा वो है HSLD। इसका मतलब हुआ high speed low drag bomb. ये एक प्रॉपर बॉम्ब है और इस बॉम्ब में दो वेरिएंट्स आते हैं। इन वेरिएंट्स में पहला है जीपीबी यानी कि जनरल पर्पस बॉम्ब, ये बॉम्ब अनगाइडेड होते हैं, और दूसरा है पीजी HSLD यानी कि precision guided high speed low drag bomb. तो इसका जो PG HSLD variant है ये एक तरीके से काम करेगा आपका जो इसराइल का स्पाइस है या हैमर है फ्रांस का उसकी तरह, और जो जीपीबी है यानी कि जनरल पर्पस बॉम्ब है ये एक अनगाइडेड बॉम्ब की तरह काम करता है। तो ये दो तरह के वेरिएंट्स में बेसिकली आता है। इसे भी डीआरडीओ ने ही डेवलप किया है और इसका डेवलपमेंट बेसिकली 2017 से शुरू हुआ है। तो ये बॉम्ब अभी आप देख सकते हैं 17 से ही शुरू हुआ है, तो अभी इसके कुछ टेस्ट हुए हैं लेकिन अभी काफ़ी टेस्ट होने बाकी हैं। तो डेवलपमेंट फेज में पाँच से छः साल का वक्त लगता ही है। तो ये बॉम्ब भी अभी पूरी तरीके से डेवलप नहीं है, अंडर टेस्टिंग चल रही है। हालांकि इसकी रेंज पुराने वाले जो सुदर्शन बॉम्ब है उससे अच्छी है। इसकी रेंज 30 किलोमीटर तक की है, जो कि अलग-अलग मास वाले Bombs में इंटीग्रेट की जा सकती है। जैसे कि इस बॉम्ब में 250 किलोग्राम, 450 किलोग्राम और 550 किलोग्राम तक के मास वाले बॉम्ब को लेके आप 30 किलोमीटर रेंज तक अटैक कर सकते हो। इसके लॉन्च प्लेटफॉर्म की बात करें तो इसे लॉन्च किया जा सकता है मिराज से, मिग 29 से, जगुआर से और सू थर्टी एम के आई और तेजस से भी इसे लॉन्च करने का प्लान है। तो ये भी बॉम्ब को इंडियन एयरफोर्स इसलिए नहीं यूज करती है क्योंकि ये बॉम्ब भी अभी अंडर डेवलपमेंट है। इसके अलावा आता है SAAW, या फिर जिसे आप स्मार्ट एंटी एयरफील्ड वेपन कह सकते हो, और इसे भी डेवलप किया है डीआरडीओ ने।
ये एक long range high precision guided weapon है दोस्तों, और इसकी रेंज मैक्सिमम है अप टू हंड्रेड किलोमीटर्स तक की। तो ये काफ़ी ज़्यादा रेंज है, आप देख सकते हो। तो इतनी ज़्यादा रेंज है फिर भी नहीं यूज़ किया जाता है। तो इसमें दोस्तों अगर आपने इसके नाम में ध्यान दिया तो इसका नाम है स्मार्ट एंटी एयरफील्ड वेपन। इसके नाम में ही है एंटी एयरफील्ड शब्द का उपयोग किया गया है। तो ये बॉम्ब जो है दोस्तों, ये बेसिकली एक स्पेसिफिक पर्पस के लिए बनाया गया है। ये जो एयरफील्ड होते हैं, एयरफील्ड का मतलब आप समझो बहुत बड़ी खाली जगह, जैसे कि एयर बेसेस होते हैं, ये स्पेशली एयरफील्ड्स पे अटैक करने के लिए बनाया गया है। यानी कि जो मिलिट्री एयर बेसेस होते हैं जहां से उनके फाइटर जेट्स उड़ान भरते हैं, उस जगह के जो रनवेज होते हैं उनको निस्तो नाबूद कर देना, और जो उनके एयरक्राफ्ट हैंगर्स होते हैं जिसमें कि वो अपने फाइटर जेट्स को रखते हैं अंदर छुपा के, उनको डिस्ट्रॉय करना। तो ये बेसिकली इस तरह के स्ट्रक्चर्स को डिस्ट्रॉय करता है, ना कि बॉम्ब्स की तरह बहुत बड़े-बड़े स्ट्रक्चर को भी बिल्कुल अंदर तक पेनिट्रेट करते हुए डिस्ट्रॉय करता है। ऐसा क्यों है? तो इसका रेंज दोस्तों अगर आप देखते हो तो इसकी रेंज तो 100 किलोमीटर तक की है, लेकिन इसका जो मास है वो 125 किलोग्राम तक का ही है, और इसकी वजह से इसका जो मेन वॉरहेड इसमें होता है वो 72 किलोग्राम्स तक का होता है। जबकि वहीं आप स्पाइस बॉम्ब्स में देखते हो तो स्पाइस 2000 में 900 किलोग्राम तक का मास है, और उसी मास के हिसाब से उनमें वॉरहेड्स भी बड़े-बड़े लगे होते हैं। तो उसकी वजह से क्या होता है, उनका जो डिस्ट्रक्शन एरिया होता है वो बहुत ज़्यादा होता है। जबकि ये जो सौ बॉम्ब है इसका डिस्ट्रक्शन का एरिया बहुत बड़ा नहीं होगा। तो यानी कि इसकी रेंज तो ज़्यादा है, 100 किलोमीटर है, अगर आप स्पाइस से कंपेयर करते हो तो उसके बराबर है, और हैमर से तो 40 किलोमीटर ज़्यादा है। लेकिन ये एक स्पेसिफिक पर्पस के लिए बनाई गई हैं। ये दुश्मन के जो एयर बेसेस होते हैं स्पेशली उनको तबाह करने के लिए बनाई गई हैं। लेकिन जो आपके अदर ग्राउंड टारगेट्स होते हैं, जैसे बालाकोट वाली जगह थी जहाँ पे भारत ने अटैक किया था, तो उस तरह की जगह पे आप दूसरे जो बॉम्ब्स हैं भारत के, जो HSLD है या फिर सुदर्शन है, आप उस तरह के बॉम्ब्स का इस्तेमाल करोगे। लेकिन उसमें HSLD अभी ट्रायल में चल रहा है और सुदर्शन की रेंज कम है, जो उसका एक्सटेंडेड रेंज है वो भी अभी ट्रायल में चल रहा है। तो इस तरह की कुछ एयरफोर्स की मजबूरी है दोस्तों, जिसकी वजह से एयरफोर्स करंट में चाह के भी इन बॉम्ब्स को इस्तेमाल नहीं कर पाती है, और इसकी वजह से हमें हैमर खरीदना पड़ता है या स्पाइस खरीदना पड़ता है। तो ये कुछ प्रॉब्लम्स है जिनकी वजह से भारत इन बॉम्ब्स को यूज़ नहीं करता है। लेकिन 2-4 साल के अंदर ही हम उम्मीद करते हैं कि ये बॉम्ब्स बिल्कुल पूरी तरीके से डेवलप हो जाएंगे और उसके बाद इन्हें भारतीय वायुसेना इस्तेमाल करना शुरू कर देगी। इसके अलावा आपका भी कोई क्वेश्चन है, कोई डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। मैं मनीष मिलता हूं आपसे किसी अगले वीडियो में। तब तक आप चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। नमस्कार, जय हिंद।